ask classes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने भौतिक विज्ञान कक्षा 12वीं के वे सभी प्रश्न लेकर के आ चुका हूं जो आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। पहला पेपर आपके भौतिक विज्ञान का है। लगातार स्टूडेंट का डिमांड था कि प्लीज एएसके कक्षा 12वीं के भौतिक विज्ञान का आईएमपी क्वेश्चन दो यार, जो हमारे एग्जाम में आए, जैसे हमेशा तुम देते थे। तो आप लोग के डिमांड के कारण ये हमारा पार्ट नंबर सेकंड होने जा रहा है। ऑलरेडी फर्स्ट अपलोड है, अगर तुम अभी भी नहीं देखे हो तो जाओ जाकर के देखो। एक मैं प्लेलिस्ट बनाया हूं, वहां पर आसानी से अपने सभी विषय के आईएमपी क्वेश्चंस देख सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले देख लीजिए, आपका स्थिर विद्युत का चैप्टर पूछा जाएगा, धारा विद्युत का, धारा के चुंबकीय प्रभाव एवं चुंबकत्व का, इसके बाद विद्युत चुंबकीय प्रेरणा एवं प्रत्यावर्ती धारा। यहां यहां से प्रश्न आपके त्रैमासिक परीक्षा में देखने को मिलेगा। ओके, तो चलिए हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट हो ही चुका है, अब हम कवर करेंगे चैप्टर नंबर सेकंड को। देखिए ये आपके सामने रहा चैप्टर नंबर सेकंड, विद्युत धारिता एवं विभव। एंड तक बने रहना, वीडियो एंड होते होते आपको वही क्वेश्चंस बताऊंगा जो आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। इसके अलावा अगर तुम इसका PDF Download करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाओ जाकर के PDF को Download करो। मन में कोई भी क्वेरीज हो तो Instagram पर पूछ सकते हो। ओके, देखो सबसे पहले तुम देख लेना कि विद्युत विभव होता क्या है। एक नंबर का प्रश्न हमेशा पूछा है बेटा, इसलिए विद्युत विभव क्या होता है इसे अच्छे से देख लेना। तो क्या होता है जरा सुनना। एकांक धनावेश में, मतलब कोई एक अंक हो, एक क्षेत्र हो जो कि धनावेश हो, तो एकांक धनावेश को विद्युत क्षेत्र से, विद्युत क्षेत्र के बाहर से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो ऊर्जा लगती है या जो कार्य करना पड़ता है उसे ही विद्युत विभव कहते हैं। अभी नहीं आया समझ में, मुझे पता है, अगेन समझना। देखो एकांक क्षेत्रफल समझना, एकांक ये कोई बिंदु हो गया, ठीक है, एकांक बिंदु से एक दूसरे बिंदु तक विद्युत क्षेत्र को लाने में जो ऊर्जा लगता है, जो कार्य करना पड़ता है, उसे ही विद्युत विभव कहते हैं। समझ गए? मैं उम्मीद करता हूं अब समझ में आया होगा। ठीक, तो आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। बाकी यहां से संधारित्र का देख लेना, संधारित्र से संबंधित क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूं, बस यहां से इतने ही क्वेश्चंस बनेंगे। अच्छा, एक नंबर के हिसाब से बात करूं तो चौथा नंबर, सातवां नंबर, आठवां नंबर, इन क्वेश्चंस को देखना है। इसके अलावा Telegram पर आपको एक नंबर के सभी प्रश्न भेजे जा रहे हैं, वहां से जाइए, जाकर के देख लीजिए। चलो पहला दो नंबर का प्रश्न स्टार्ट करते हैं, जो कि दो नंबर में कभी नहीं पूछा है, एक नंबर में हमेशा पूछा है, लेकिन फिर भी यहां पे लिखा है तो देख लो। समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं? तो समविभव पृष्ठ का मतलब होता है कि प्रत्येक बिंदु पर जिसका विभव एक समान हो उसे समविभव कहते हैं। यार नाम से स्पष्ट है यार, समविभव मतलब जिस बिंदु पर विभव समान हो उसे ही समविभव पृष्ठ कहते हैं। ओके, तो इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना जी। बाकी यहां से कोई भी प्रश्न नहीं आएगा, टेंशन मत लो।
जिस क्वेश्चन को टिक कराऊंगा वही पूछा जाएगा, और जिस क्वेश्चन को 200% श्योरिटी के साथ बोल दूं उसे पढ़ के जाना, तुम्हारे जिले में वही क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अच्छा, आगे देख लेते हैं दसवां नंबर, संधारित्र की दो प्लेटों के बीच परावैद्युत माध्यम रखने से धारिता क्यों बढ़ जाती है? ये प्रश्न आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, आपके एग्जाम में आएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न तीन नंबर सा, यहां से कौन कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक, तो यहां से अभी आपको सीधे जंप करना है अपने प्रश्न क्रमांक तीन में। सिद्ध कीजिए कि विद्युत द्विध्रुव की अनुप्रस्थ स्थिति में किसी बिंदु का विभव शून्य होता है। सबसे पहले चित्र बनाना, ठीक है, चित्र बनाने के बाद ये लिख देना, आपके परीक्षा में तीन नंबर का प्रश्न एक तैयार हो गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं मैंने पहले ही बता दिया, इसकी विशेषताएं आपको देखनी है, तो विशेषताएं आपको कहां मिलेगा, अति लघु उत्तरीय प्रश्न क्रमांक एक और दो में। तो ये रहा इसकी विशेषताएं, विशेषताएं भी प्रिपेयर कर लेना, तीन नंबर के हिसाब से पूछा जाएगा। ठीक है, तो विशेषताएं कितनी लिखोगे, देखो अगर ये प्रश्न पूछे ना कि समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, तो एक नंबर तो यहां से बन गया यदि इसका तुम परिभाषा लिख दिए तो, और विशेषताएं बोला है तो तीन नंबर का प्रश्न है तो दो विशेषता लिखनी है, मतलब दो नंबर यहां से एक नंबर यहां से, टोटल तीन नंबर तुम्हारा काम हो जाएगा, इतना आपको लिखना है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो समांतर प्लेट संधारित्र हमेशा से आप सभी के एग्जाम में पूछता आ रहा है और इस बार भी पूछा जाएगा। ये देखो, यहाँ पे प्रश्न लिखा ना कि समांतर क्रम श्रेणी क्रम में जुड़े संधारित्र की तुल्य धारिता का व्यंजक ज्ञात कीजिए, संयोजन का चित्र बनाइए। तो समांतर प्लेट संधारित्र हमेशा पूछा है, तो प्लीज इसे अच्छे से प्रिपेयर करना, इसका फोटो खींच लीजिए। ओके स्टूडेंट, ये रहा, ये रहा इसका और ये रहा यहां तक। अपने हिसाब से काट छाट लेना। इसके अलावा ज्यादा बेहतर ये होगा कि तुम अपने किताब से जाकर के क्वेश्चंस को देख लो। ओके, तो इस प्रकार से इस चैप्टर के भी सभी क्वेश्चंस बता दिए, ज्यादा नहीं थे, चार पांच थे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ask classes में पहले वाला चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स से PDF को Download कर लेना। मन में कोई भी क्वेरीज हो तो आप Instagram पर पूछ सकते हो। जल्दी मिलते हैं एक नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नेक्स्ट अध्याय के साथ, जिसका नाम है विद्युत धारा, और यहाँ के सभी आईएमपी क्वेश्चंस को कवर करेंगे। ओके, आपके एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट।